कलयुग में पहली बार इतनी बड़ी खुशखबरी, चुने कोई एक नंबर। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा, जय महाकाल। कैसे हैं आप सब? बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो है फ्रेंड्स। कलयुग में इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है, तो कौन सी खुशखबरी आपको मिलने वाली है देख लेते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं आपको। जो भी आपको अच्छा लगे मन को शांत करके एक नंबर आपको चुन लेना है। तो नंबर ग्यारह, नंबर बाईस और नंबर तेईस, double one, double two, double three, ये तीन नंबर आपके सामने हैं। जो भी अच्छा लगे आप चुन लें और देख लेते हैं टैरो कार्ड आपके लिए क्या संदेश लाए हैं। तो जिन्होंने भी डबल वन नंबर चुना है उनके लिए टैरो कार्ड यही कह रहे हैं कि कंफ्यूजन होते हुए भी आप अपने कार्य से संबंधित कोई निर्णय, जो भी आपको सटीक लगे, जो भी आपको सही लगे, एक निर्णय लें और आगे बढ़ें। आपके कार्य क्षेत्र में जो अधिकारी हैं, आपसे सीनियर हैं, उनका सहयोग मिलेगा। तो जिन चीज़ों से आप बच रहे थे वो बातें आप कर सकते हैं। हो सकता है आप अपने प्रमोशन की बात उनसे कर सकते हैं, तो ये समय आपके लिए अच्छा है। परिवार के लोग आपसे आ, कटे लगेंगे आपको, बहुत ज़्यादा वो अपने अपने बारे में सोच रहे हैं, तो आपको ऐसा लगेगा कि आपसे कोई बात नहीं कर रहा है, आपको इग्नोर कर रहे हैं। ये स्थितियां बन सकती हैं। फ्रेंड्स, आपके कार्य क्षेत्र या आप अगर स्टूडेंट हैं, अगर आप बिजनेसमैन हैं, तो भी आपको आज कुछ पॉजिटिव होते हुए नज़र आएगा। कुछ ऐसा निर्णय आपको लेना है, आपके सामने ऐसी स्थितियां बनेंगी कि आप कोई निर्णय लें, आप निश्चय तौर पर ही सही निर्णय लेंगे। सो उस दुविधा से आप बाहर आएं और भगवान पर भरोसा रखें। जब भी कोई निर्णय लें, ईश्वर का नाम लें और शांत मन से निर्णय लें। उसके अच्छे बुरे पहलुओं को देखें, जांच परख लें। हाँ, एक और बात यहाँ पर नज़र आ रही है, टैरो कार्ड यह भी कह रहे हैं कि आपके परिवार में या आपकी ही सेहत से संबंधित कोई भी जो लंबे समय से कोई बीमारी चली आ रही थी, कुछ भी था, तो वो आज आपको उसके लिए अच्छा संकेत ये मिलेगा कि वो बीमारी, लंबी बीमारी खत्म हो जाएगी, तो सेहत में तेज़ी से सुधार होगा। इससे आपके दिल को बहुत सुकून मिलेगा। ये खबर आपके लिए आज फलदायी रहेगी। एक और यहाँ पर टैरो कार्ड संकेत दे रहे हैं फ्रेंड्स कि आज आप यात्रा के योग बन रहे हैं। कहीं किसी कार्य को लेकर कहीं आप यात्रा के लिए जा सकते हैं, तो निश्चय तौर पर ही आपको उसमें भी सफलता मिलेगी। शेयर बाजार का काम कोई करता है, कोई प्रॉपर्टी का करता है, तो कोई निश्चित ही अच्छी डील आपको मिलने वाली है। और आपके परिवारजनों की तरफ से आपको कोई ऐसा हो सकता है कोई रिजल्ट किसी का अच्छा आए जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे, तो आज आपको उससे संबंधित कोई सूचना मिलेगी। जो भी मिलेगी सूचना अच्छी मिलेगी, आपके मन को तसल्ली मिलेगी, सेटिस्फैक्शन मिलेगा आज। और आपकी जो धन से संबंधित अगर कोई कार्य रुका हुआ था, कुछ दिनों से आप परेशान थे कि कोई काम नहीं हो रहा है, तो कोई रुका हुआ काम निश्चय तौर पर ही आज आगे बढ़ेगा और उससे भी आपको पॉजिटिव खबर ही मिलेगी। तो आपको करना क्या है, बस ईश्वर का ध्यान करना है, अपने निर्णय समय पर लेना है दोस्तों, अपने मन में कोई कंफ्यूजन नहीं लाना है। जिन्होंने भी डबल टू नंबर चूज़ किया है उनके लिए देख लेते हैं टैरो कार्ड क्या कह रहे हैं। तो पाइल नंबर टू के लिए टैरो कार्ड यही कह रहे हैं कि संयम और प्रतीक्षा आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है। आपने संयम रख के जिस चीज़ का आप इंतज़ार कर रहे थे वैसा फल आपको नहीं दिख रहा है, तो आपको अपने मन में थोड़ा संतुष्टि नहीं होगी इस समय। अपनी कार्य प्रणाली पर ध्यान दें, अपनी बातों पर ध्यान दें। अगर आपके जीवन में एक ही पैटर्न चला आ रहा है, एक ही तरह का सारी चीज़ें चल रही हैं, परेशानियां हैं तो बनी हुई हैं, ख़त्म नहीं हो रही, तो उसके लिए आपको थोड़े से बदलाव की ज़रूरत है। जो नए कार्य आपके सामने आएंगे उनको लेकर आपको उलझन हो सकती है, तनाव हो सकता है, लेकिन दोस्तों कार्य इतना जटिल नहीं है, तो इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हिम्मत रखें, ऊपर वाले पर भरोसा रखें और अपने कार्य को करें, अच्छे से अपने कार्य को करें, अपने स्किल को बढ़ाएं, कोशिश करें कि आप जो भी करें उस वो अच्छा हो, पॉजिटिव रहें, अपने कार्य के लिए भी पॉजिटिव रहें, अपने साथियों के लिए भी पॉजिटिव रहें। वाणी पर संयम रखने की ज़रूरत है, किसी और की नहीं। आपको अपने व्यवहार पर ध्यान देने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आपका व्यवहार आपको कभी-कभी मुश्किलों में डाल देता है, आप कभी नाराज़ हो जाते हैं। तो अपने साथ काम करने वालों के साथ आपको दोस्ती बनाकर रखनी है, एक अच्छा माहौल बनाकर रखना है। कुछ लोग जो आपके पार्टनर और आपके बीच में गलतफहमियां पैदा करते हैं, उन लोगों से निश्चय तौर पर ही आपको दूरी बना लेनी है। आपको अगर समझ में आता है कि इस व्यक्ति की वजह से आपके कार्य क्षेत्र में आपको समस्या होती है, तो आपको उससे दूरी बना लेनी है। आपको दो से तीन दिन तक कोई भी नया काम शुरू नहीं करना है, दो तीन दिन रुक जाएं। तो आपके अंदर जो क्षमताएं हैं उनको आप निखार के अपने सहयोगियों के साथ कोई बड़ा टारगेट अचीव कर सकते हैं। आप कुछ ऐसा निर्णय लेंगे जो आपके लिए बहुत पॉजिटिव रहेगा। जो असंभव कार्य आपको अभी तक लग रहे थे वो संभव होते हुए दिखाई देंगे। इसका मतलब ये सबसे बड़ी खुशखबरी आपको यही मिलने वाली है कि कलयुग में आपको अब कोई बड़ी सफलता मिलने वाली है। कुछ असंभव कार्य आप अचीव करेंगे। अब आपकी सफलता के दिन शुरू हो चुके हैं।
तो अगर आप कार्य क्षेत्र में ज़रा सा बदलाव करें, अपने स्वभाव में थोड़ा बदलाव करेंगे तो निश्चय तौर पर ही आप अपने टारगेट को अचीव करेंगे। जो आप बहुत दिनों से सोच रखा था आपने करने का, वो आप करेंगे। इस असंभव को संभव करने की आपके अंदर जो क्षमताएँ हैं और जो पॉजिटिव रहने की आपके स्वभाव है, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। जिन्होंने भी थर्ड नंबर का पाइल चूज़ किया है, डबल थ्री नंबर चुना है, उनके लिए देख लेते हैं टैरो कार्ड क्या कह रहे हैं। टैरो कार्ड यही कह रहे हैं कि परिवार में सुख शांति बनी रहेगी, आपकी आर्थिक समस्याएँ दूर होते हुए आपको नज़र आएंगी। आपकी वजह से परिवारजनों को अपनी किसी खुशी का अनुभव होगा और आप उनकी समस्याओं को दूर करने में सक्षम रहेंगे। किसी युवा वर्ग से आप परिवार में यदि कोई युवा वर्ग है तो उसकी तरफ से आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। एक और चीज़ टैरो कार्ड यहाँ पर कह रहे हैं फ्रेंड्स कि आपका आत्मविश्वास, आपका उत्साह और आपका साहस देखकर परिवार के दूसरे लोग भी मोटिवेट होंगे, पॉजिटिव रहेंगे और भविष्य के लिए कोई भी योजना बनाते समय सही गलत सारे निर्णय, सारे पक्षों को देखकर ही कोई आपको निर्णय लेना है। भले ही आप किसी कार्य के लिए बहुत पॉजिटिव हैं, लेकिन फिर भी आप उसको देख लें, अच्छे से जांच परख के ही कोई भविष्य के लिए योजना बनाएं। निश्चय तौर पर ही आपकी आर्थिक जो भी समस्याएं थी वो अब ख़त्म होते हुए नज़र आ रही हैं। साथ ही परिवार के लोगों में भी खुशहाली का माहौल बन गया है। आपके कार्य क्षेत्र में आपको कोई बड़े निर्णय लेने होंगे जो आपके लिए सफलता का कारण बनेंगे, तो आपको बहुत सोच समझ कर ही कुछ विचार करना है, फिर निर्णय लेना है। इसमें अपने परिवारजनों का, अपने सहयोगियों का भी आपको सहयोग बिल्कुल मिलेगा, साथियों का। आपको एक और बात, आपका व्यक्तित्व इतना प्रभावी रहेगा अभी इन दिनों कि सभी लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। देखिए दोस्तों, सही गलत अच्छा बुरा सब चलता रहता है, जीवन में सुख दुख सब, सब पहिया चलता रहता है। तो आपको अपने आत्मविश्वास में कमी नहीं लानी है, उत्साह में कमी नहीं लानी है। आप जो ईश्वर पर भरोसा रख के निर्णय लेते हैं और अपनी जो आस्था भगवान पर बनाए रखते हैं, निश्चय तौर पर ही आपको आशीर्वाद मिल रहा है उनका। तो कैरियर की तरफ से, परिवार की तरफ से आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलने ही वाली है। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपने माइंड के डाउट को ज़रूर शेयर करें। जय माता दी के जयकारे लगाएं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो आपको इसी तरह से मिलते रहें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री कृष्णा, जय महाकाल।